सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel sadhna gold को और पाएं वीडियो सबसे पहले। और हाँ, bell icon दबाना ना भूलें।
आखिर जीवन में जब सब कुछ ठीक चलता है, ज़िंदगी की गाड़ी बिल्कुल सही चलती है, शादी करते हैं, लव मैरिज हो या अरेंज मैरिज हो, लेकिन उसके बाद अचानक से ज़िंदगी में बदलाव होने लगता है।
जी।
जिस पार्टनर को हम कस्में खाते हैं कि उसके साथ ज़िंदगी में बहुत दूर तक जाना है, अचानक से वो बदल जाता है। ऐसा क्यों होता है?
जी। बहुत अच्छा सवाल पूछा है कंचन जी आपने। दोस्तों, ये प्रश्न हर व्यक्ति के जहन में रहता ही है कि जिस इंसान से आपने शादी करी है वो लाइफ टाइम आपका साथ निभाए, आपके साथ लॉयल रहे, प्यार करे। छोटे मोटे झगड़े चलते रहते हैं लेकिन परिस्थितियां गंभीर ना हो, ये हर कोई प्रे करता है इस चीज़ के बारे में। देखिए, कुंडली के अंदर अष्टकूट मिलान होते हैं, कहते हैं कम से कम 18 मिलने चाहिए 36 में से, लेकिन 18 से अधिक होने के बाद भी कहीं ना कहीं आप देखते हो कि कुछ समय के बाद कुछ शादी हुई, कुछ समय निकला और उसके बाद फिर स्थितियां खराब होनी शुरू हो गई। इसकी क्या वजह होती है? दोस्तों, शुरू से मेरा हमेशा से यही उद्देश्य रहता है कि मैं आपको इतना गाइड करूं कि आप खुद समझ पाएं कि आपकी कुंडली में कितने प्रोमिसेस बनते हैं, यानी आपकी कुंडली में क्या एक अच्छे जीवन साथी का योग है या नहीं। कई बार लोग शादी करते हैं, डिवोर्स हो जाता है, फिर दूसरी शादी करते हैं, फिर डिवोर्स हो जाता है, फिर तीसरी शादी करते हैं, मतलब परेशान ही रहते हैं ज़िंदगी भर, लेकिन उन्हें कभी कोई समझने वाला इंसान नहीं मिलता। तो ऐसा क्या होता है, ऐसी क्या वजह बनती है? देखिए, कुंडली के अंदर सबसे पहले आप देखें दोस्तों कि सप्तम भाव, जहां लगन लिखा होगा, पहला भाव जो होगा वहां कोई भी अंक हो सकता है। जहां लगन लिखा होगा उससे ठीक जो सातवां घर होगा, ठीक उसके बिल्कुल सामने, वहां पे भी कोई भी अंक लिखा हो सकता है। मैं अंक की बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन वहां पे आप ये देखें कि उस भाव में कितने ग्रह विराजमान हैं, यानी सप्तम भाव में कौन से ग्रह विराजमान हैं, क्या वो खाली है या फिर उसके बाद आप देखें कुंडली में जो अंक वाली बात है कि कुंडली में कौन सा अंक सप्तम भाव में आता है, उसके स्वामी को देखें कि वो कुंडली में कहाँ प्लेस्ड है, किन किन ग्रहों की दृष्टि कुंडली के सप्तम भाव पे पड़ रही है। और दोस्तों, इस चीज को अगर आप समझ जाओगे कि आपकी कुंडली के अंदर जो स्थितियां हैं वो कहीं ना कहीं खराब हैं, तो आप समझ पाओगे कि आपकी लाइफ में आने वाले समय में बदलाव जरूर देखे जा सकते हैं। जैसे कि दशाएं होती हैं, दशाओं का जो योग होता है, गोचर का जो योग होता है, ये बहुत अहम रोल अदा करता है हमारी जिंदगी के अंदर दोस्तों, बहुत अहम रोल अदा करता है। आपकी दशा बृहस्पति की है, बृहस्पति कुंडली के अंदर सप्तम भाव को शुभ कर रहे हैं, लेकिन कुंडली में शनि कहीं ना कहीं खराब बैठे हैं। एक उदाहरण बता रहा हूं दोस्तों छोटा सा। जैसे ही बृहस्पति की दशा समाप्त होगी, शनि की दशा लगेगी, यानी उस पीरियड में दशा आपकी जो शादी बहुत अच्छी चली, बहुत बढ़िया चला, संतान हुई, बढ़िया चला सा, काफी लाइफ अच्छी चली, लेकिन अचानक से जैसे ही शनि की दशा प्रारंभ हुई, मैं किसी पर्टिकुलर किसी लगन की बात नहीं कर रहा हूं दोस्तों, इसको समझिएगा।
शनि की दशा प्रारंभ होते के साथ ही, और शनि कुंडली में कारक नहीं है, कुंडली में कहीं ना कहीं सप्तम भाव को पीड़ित कर रहे हैं, तो जो वो मैरिड लाइफ है वो अच्छी चल रही थी अब तक, लेकिन शनि के आते ही वो स्थितियां खराब होनी शुरू हो गई। यानी ये दशाओं का जो पैटर्न है और कुंडली के अंदर जो गोचर है, आप इसको समझेंगे तभी आप जान पाएंगे कि कुंडली में जो बदलाव है हम कैसे उसको हम समझ सकते हैं। इसके लिए अब हम क्या करें, आपकी कुंडली में ग्रहों की स्थितियां क्या हैं, ये केवल सप्तम भाव से संबंधित नहीं है। कुंडली के बारह भावों में आपके कौन से ग्रह कहाँ विराजमान है, पार्टनरशिप कैसे चलेगी, लाइफ कैसी चलेगी, कितना आप गेन होगा, कितना लॉस होगा, कौन सी दशा में चल रहे हो और कौन सी दशा आने वाली है, इन सब की डिटेल इसमें दे रखी होती है दोस्तों। इसको आप समझेंगे, आप इस चीज़ को जब आपको एक खुद नॉलेज हो जाएगी कि मेरी कुंडली के अंदर ये स्थितियां हैं, मैं कुछ भी कर लूं मेरी लाइफ के अंदर प्रॉब्लम होनी ही होनी है। एक छोटा सा एग्जाम्पल बताता हूं कंचन जी, इस चीज़ को आप किसी भी कुंडली पे दोस्तों आप भी लगा के देखिएगा। कुंडली का कनेक्शन सप्तम भाव का कभी भी सूर्य से हो जाए या मंगल से हो या इनकी राशि वहां पर उदित हो रही हो, आप दोस्तों ये तय है कि कहीं ना कहीं पार्टनर के साथ सोच मिलाने में दिक्कतें आती ही आती हैं। ये दोनों ग्रह विच्छेद के कारक हैं, दोनों ग्रह कहीं ना कहीं पूरब पश्चिम की सोच को बनाते हैं। यानी अगर आपकी कुंडली में सूर्य का कनेक्शन सप्तम भाव से है और कुंडली में अगर बृहस्पति इसको देख रहे हैं तो ठीक है, या कहीं ना कहीं कोई ग्रह अच्छी दशा आपकी चल रही है तो भी सही है, लेकिन अगर दशा सूर्य की आ गई या मंगल की आ गई या उनकी अंतरदशा आ गई तो आप ये तय है कि आपकी जो मैरिड लाइफ है वो अच्छी चल रही है, लेकिन अचानक से आप देखोगे कि आपके पार्टनर आपकी बात नहीं सुन रहे हैं और कहीं ना कहीं आपकी ज़िंदगी के अंदर एक प्रॉब्लम फेस करने को मिल रही है। अब इसके लिए उपाय क्या कर सकते हैं, कौन सा उपाय है जो ज़्यादा बेस्ट आपके लिए काम करेगा? सबसे पहला उपाय मैंने क्या बताया दोस्तों कि अपनी कुंडली की जानकारी स्वयं लें, अपनी कुंडली को आप समझें कि उसमें कितने प्रोमिसेस बन रहे हैं। उसके बाद आप ये देखें कि सप्तम भाव का स्वामी कौन है और सप्तम भाव को शुद्ध कैसे किया जा सकता है। कोई भी लगन, कोई भी लगन हो सकता है, तो ये तय है कुंडली में सप्तम भाव में कोई भी राशि आ सकती है। सबसे पहले अपने बृहस्पति को ठीक करें दोस्तों। अगर आपको कुछ नहीं पता, किसी चीज़ की कोई नॉलेज नहीं है, आप केवल बृहस्पति को ठीक करें। शुक्रवार के दिन विष्णु जी के मंदिर में जाएं, थोड़ी सी मिश्री वहां पे बांटें, आपको ऑटोमेटिक रिजल्ट मिलने शुरू हो जाएंगे, अपने आप मिलने शुरू हो जाएंगे। बृहस्पतिवार के दिन कोशिश करें सत्यनारायण जी की कथा करें, स्वयं एक पुस्तक एक खरीदें और उसका आप पाठ करें, ये आपको काफ़ी ज़्यादा इसके अच्छे रिजल्ट आपको मिलने शुरू होंगे। और क्या कर सकते हैं, बृहस्पतिवार के दिन अगर पॉसिबल हो तो कोशिश करें कि थोड़े से आप बादाम ले लीजिए, ये जाके आप मंदिर में किसी भी सेवादार को आप दान करें। दोस्तों आप देखोगे कुछ ही समय के अंदर बृहस्पति हर तरीके से हमारी ज़िंदगी को सुरक्षा करता है, उसका बचाव करता है, वो किसी भी रूप में हो।
मैं ऐसी कितनी कुंडलियाँ देखता हूँ दोस्तों कि जहाँ पर मैं खुद कहता हूँ कि यहाँ पे इनकी मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम होगी या इनके पार्टनरशिप में दिक्कतें होंगी, लेकिन वहीं बृहस्पति जब उस भाव को देखता है तो वो कहीं ना कहीं उस चीज़ को नेगेटिव के बजाय पॉजिटिव कर देता है। तो दोस्तों इसीलिए मैं बार बार कहता हूँ इस उपाय के साथ साथ आप कर्म कुंडली अपनी ज़रूर बनवाएं। कुंडली में आपके जो ऋण हैं वो भी आपकी लाइफ के अंदर काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं।